दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Long Term Investment करने के लिए कौन सा Broker एप्लीकेशन सही है, क्योंकि आए दिन कोई ना कोई Broker एप्लीकेशन बंद होता है और मार्केट में नए नए Broker एप्लीकेशन आ रहे हैं। इसलिए हमें Long Term Investment करने के लिए सही Broker को चुनना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सेबी का एक रोल भी है। अगर हम किसी Broker एप्लीकेशन में अपने पैसे को इन्वेस्ट करते हैं और वह Broker डूब जाता है या कंपनी बंद हो जाती है तो हमें वहाँ पर सिर्फ 25 लाख रुपए तक ही मिल सकते हैं, वो भी बहुत दिक्कतों के बाद। लेकिन हम तो स्टॉक मार्केट में करोड़ों कमाना चाहते हैं, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करके करोड़पति बनना चाहते हैं, और अगर हमने गलत Broker को चुन लिया फिर यहाँ पर हमारे पैसे डूब जाएंगे। इस वीडियो में किसी भी एप्लीकेशन को प्रमोट नहीं किया जा रहा है, सिर्फ आपको एजुकेशन पर्पज़ के लिए दिखाया जा रहा है कि अपने पैसे को Long Term Investment करने के लिए आपको कौन सा Broker एप्लीकेशन चुनना चाहिए। देखिए, वैसे तो अभी मार्केट में बहुत सारे Broker एप्लीकेशन आ चुके हैं जिनमें हम ट्रेडिंग कर सकते हैं और इन्वेस्टिंग कर सकते हैं। देखिए, ट्रेडिंग करने के लिए आप किसी भी Broker एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम एक से दो दिन के अंदर अपने पैसे को डालते और निकालते रहते हैं, इसलिए यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं है। आप किसी भी Broker एप्लीकेशन में अपना अकाउंट बनाकर उसमें ट्रेडिंग कर सकते हैं। लेकिन जब बात आती है इन्वेस्टिंग की, तो यहाँ पर आपको सही Broker को चुनना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि हम यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं। देखिए, इस वीडियो में हम चार Broker एप्लीकेशन को देखेंगे जो पॉपुलर हैं और लंबे समय से मार्केट में टिके हुए हैं। इस वीडियो में हम Zerodha, Upstox, Angel One और Groww को कंपेयर करेंगे कि इनमें से कौन सा Demat Account सही रहेगा Long Term Investment के लिए। एक लेटेस्ट न्यूज भी आपको जान लेनी चाहिए, Groww एप्लीकेशन इस समय इंडिया का नंबर वन Broker बन चुका है। हाँ, Zerodha पहले से ही एग्जिस्ट करता है, लेकिन Groww ने अपने एप्लीकेशन को प्रमोट करके और हम जैसे यूट्यूबरों ने इस पर वीडियोस बनाकर इसे इंडिया का नंबर वन Broker बना दिया है। तो इस कंपैरिजन को शुरू करते हैं और पहले जानते हैं किस Broker के कितने डाउनलोड्स हैं। देखिए, इन चारों Brokers के एक करोड़ से ऊपर डाउनलोड्स हैं, मतलब कि 10 मिलियन से ज़्यादा लोगों ने इन एप्लीकेशनों को डाउनलोड किया है, जो बहुत अच्छी बात है। और ऐसा इसलिए है, एक इन्वेस्टर तीन चार Broker एप्लीकेशन को यूज करता है। शायद आपका भी अकाउंट दो तीन Broker एप्लीकेशन में होगा, आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। देखिए, इन चारों एप्लीकेशनों का डाउनलोड्स तो ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन यह कैसे पता चलेगा कौन सा एप्लीकेशन ज़्यादा पॉपुलर है और किस एप्लीकेशन में इन्वेस्टर ज़्यादा पैसे को इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो इसके लिए हमें इनके एक्टिव यूजर को देखना होगा। सितंबर 2023 में Zerodha के एक्टिव यूजर हैं 6.48 मिलियन, जो टोटल डाउनलोड्स के 64% से ऊपर है। वहीं Groww के एक्टिव यूजर 6.6 मिलियन हैं, जो टोटल डाउनलोड के 60% से ऊपर का है।
Angel One के 5.1 मिलियन एक्टिव यूजर हैं, जो टोटल डाउनलोड के 51% से ऊपर का है। वहीं Upstox के एक्टिव यूजर 3.9 मिलियन हैं, जो टोटल डाउनलोड्स के 40% तक का है। देखिए यहाँ पर आपको Groww के सबसे ज़्यादा एक्टिव यूजर दिख रहे होंगे, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया कुछ दिन पहले ही Groww इंडिया का नंबर वन Broker बना है, इसलिए यहाँ पर इसके एक्टिव यूजर थोड़े से ज़्यादा हो गए हैं। लेकिन मार्केट का लीडर तो Zerodha को ही माना जाता है, क्योंकि Zerodha प्रॉफिटेबल है, क्योंकि वह अपने पैसे एड्स पर खर्च नहीं करता, इसलिए वह प्रॉफिटेबल है। और यहाँ पर आप Groww एप्लीकेशन के डेली नए नए एड देखते होंगे, जिसमें Groww एप्लीकेशन के बहुत मोटा पैसा खर्च होता है, इसलिए Groww इंडिया का नंबर वन Broker तो बन चुका है, लेकिन अभी वह प्रॉफिटेबल नहीं है। अब बात करते हैं कौन सी एप्लीकेशन कब मार्केट में अपने सर्विस को लेकर आई। देखिए Zerodha 2010 में अपने सर्विस को लॉन्च किया, Groww अपने सर्विस को 2016 में लेकर आया, Angel One अपने सर्विस को उन्नीस सौ छियानवे में ही लेकर आ चुका था और वहीं Upstox ने 2009 में अपने सर्विस को लॉन्च किया था। देखिए एक कहावत है, चीज़ें जितनी पुरानी होगी उतनी ही टिकाऊ होगी, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर Angel One उन्नीस सौ छियानवे में ही अपने सर्विस को लॉन्च किया था, तो इसका यह मतलब नहीं है कि Angel One ही बेस्ट होगा। चलिए अब देखते हैं इनमें से कौन सा एप्लीकेशन फुल सर्विस Broker है और कौन सा एप्लीकेशन डिस्काउंट Broker है। देखिए फुल सर्विस Broker और डिस्काउंट Broker में फ़र्क इतना है, फुल सर्विस वाले Broker आपको कुछ एडवाइस देते हैं कि आपको कहां पर अपने पैसे को इन्वेस्ट करना है, कब किस स्टॉक में अपने पैसे को इन्वेस्ट करना है। लेकिन डिस्काउंट Broker ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं देते, जिससे कि कई बार उनकी Demat Account फ्री होती है, हम फ्री में भी Demat Account ओपन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर Zerodha, Groww और Upstox एक डिस्काउंट Broker है, लेकिन Angel One एक फुल सर्विस Broker है जो हमें एडवाइस भी देता है कब हमें किस स्टॉक में पैसे को इन्वेस्ट करना है। इससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जब हम लॉन्ग टर्म के लिए अपने पैसे को इन्वेस्ट करेंगे तो हम वहाँ पर अपनी एनालिसिस तो ज़रूर करेंगे। अब जानते हैं किस एप्लीकेशन में अकाउंट ओपनिंग चार्ज कितना लगता है। देखिए यहाँ Zerodha में आपको तीन सौ रुपये तक अकाउंट ओपनिंग चार्ज लगेंगे, लेकिन Groww में, Angel One में और Upstox में आप फ्री में Demat Account ओपन कर सकते हैं। Upstox में भी अकाउंट ओपनिंग चार्ज लगते थे, लेकिन जब से Upstox थोड़ा सा डाउन हुआ है, यहाँ पर फ्री Demat Account का ऑप्शन आ चुका है। आप फ्री में यहाँ पर अपना Demat Account ओपन कर सकते हैं। देखिए अब बात करते हैं एएमसी के बारे में, अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज। क्योंकि हम कहीं पर भी अपना अकाउंट ओपन करेंगे तो मेंटेनेंस चार्ज तो पे करना ही पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर अलग-अलग एप्लीकेशन के अलग-अलग चार्ज प्लान हैं, तो पहले उन्हें अच्छे से देखते हैं। देखिए अगर हम Zerodha में पचास हज़ार रुपये तक इन्वेस्टिंग करते हैं तो यहाँ पर हमें जीरो एमसी चार्ज लगेगा। वहीं अगर हम पचास हज़ार से दो लाख रुपये तक इन्वेस्ट कर देते हैं तो हमें यहाँ पर सौ रुपये और प्लस अट्ठारह परसेंट जी एस टी लगेंगे। और अगर हम दो लाख रुपये से ऊपर इन्वेस्ट कर देते हैं तो तीन सौ रुपये और प्लस अट्ठारह परसेंट जी एस टी लगेंगे।
वहीं Groww एप्लीकेशन में हमें जीरो एएमसी देना होता है, शायद इसीलिए Groww अभी इंडिया का नंबर वन Broker बन चुका है। Angel One में पचास हज़ार तक इन्वेस्टिंग पर हमें जीरो एएमसी लगते हैं। वहीं पचास हज़ार से दो लाख के इन्वेस्टिंग पर सौ रुपये और प्लस अट्ठारह परसेंट जी एस टी लगते हैं। और हमें Upstox में डेढ़ सौ और प्लस अट्ठारह परसेंट जी एस टी मतलब कि एक सौ सतहत्तर रुपये मेंटेनेंस चार्ज लगते हैं। देखिए, अगर आपके मन में आ रहा है अगर हम म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो हमें बस इतना ही चार्ज पे करना होगा। देखिए, ऐसा नहीं है, यह चार्ज इन प्लेटफॉर्म के हैं जहां पर हम काम कर रहे हैं और जिसके अंदर हम इन्वेस्टिंग करेंगे उसकी चार्ज अलग होगी। मान लीजिए अगर हम किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो वहाँ पर उसके चार्ज अलग होते हैं। यहाँ पर यह चार्ज इस प्लेटफॉर्म की हैं जो मेंटेन करके रखते हैं हमारे अकाउंट को और हमारे पैसे को। देखिए, अब बात करते हैं इन एप्लीकेशनों के ब्रोकरेज चार्ज के बारे में। यहाँ पर हम Long Term Investment के लिए देख रहे हैं तो हम इंट्राडे के बारे में नहीं देखेंगे कि कौन सा एप्लीकेशन इंट्राडे ट्रेडिंग करने के लिए कितने रुपए का ब्रोकरेज चार्ज लेता है। हमें यहाँ पर यह देखना है कौन सा एप्लीकेशन डिलीवरी में इन्वेस्ट करने के लिए कितने रुपए का ब्रोकरेज चार्ज लेता है। देखिए, अगर हम यहाँ Zerodha में किसी स्टॉक में अपने शेयर को बाई करते हैं तो हमें यहाँ पर उस शेयर को होल्ड करके रखने के लिए जीरो ब्रोकरेज चार्ज लगते हैं। मतलब कि हम यहाँ पर जीरो ब्रोकरेज चार्ज के साथ अपने शेयर को बाई और सेल कर सकते हैं। वहीं म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट करने पर हमें जीरो रुपये का कमीशन लगता है। वहीं Groww एप्लीकेशन में हमें ट्वेंटी रुपये ब्रोकरेज चार्ज लगता है, चाहे हम शेयर को बाई करें या सेल करें। जब बाई करेंगे तब भी हमें ट्वेंटी रुपये लगेंगे और जब सेल करेंगे तब भी हमें ट्वेंटी रुपये लगेंगे। और यहाँ पर म्यूचुअल फंड में जीरो परसेंट की कमीशन लगती है। वहीं Angel One में जीरो ब्रोकरेज के साथ हम अपने पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। और वहीं Upstox में ट्वेंटी रुपये पर ट्रांजैक्शन ब्रोकरेज चार्ज है। और यहाँ पर भी हमें म्यूचुअल फंड में जीरो कमीशन लगता है। देखिए, इन सभी एप्लीकेशनों का मेन सोर्स इंट्राडे होता है, जहाँ से ये मोटा ब्रोकरेज चार्ज लेते हैं और अपने कंपनी को ग्रो करते हैं। देखिए, हमें लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टिंग करनी है तो हमें ऐसे Broker को चुनना चाहिए जिसकी ब्रोकरेज चार्ज जीरो हो। और यहाँ पर Angel One और Zerodha में Long Term Investment के लिए ब्रोकरेज चार्ज जीरो है, तो ऐसा नहीं है हम सिर्फ इसी चीज़ को देखकर इसमें अपने पैसे को इन्वेस्ट कर दें। चलिए अब हम इनके कैलकुलेटर पर ही देख लेते हैं, अगर हम इनमें पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हैं तो कौन से एप्लीकेशन में कितने रुपये चार्ज कटेंगे। देखिए, यहाँ पर मैंने Zerodha का Broker कैलकुलेटर ओपन किया है और हम यहाँ पर डिलीवरी चार्ज को कैलकुलेट करेंगे कि अगर हम पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हैं तो हमें कितने रुपये का चार्ज लगेगा। सिंपली यहाँ पर देखिए, मान लीजिए किसी स्टॉक की प्राइस सौ रुपये है और हम उसमें पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमें यहाँ पर पचास हज़ार रुपये में पाँच सौ क्वान्टिटी मिलेंगे। हमने उस स्टॉक को सौ रुपये पर बाई की और एक सौ दस रुपये पर सेल किया तो हमें पाँच हज़ार रुपये के प्रॉफिट होंगे, लेकिन हमें यहाँ पर अड़तालीस सौ छाछठ रुपये मिलेंगे क्योंकि टोटल एक सौ चौंतीस रुपये अलग अलग चार्ज कटे हैं। मतलब कि पचास हज़ार रुपये लगाकर पाँच हज़ार रुपये की प्रॉफिट करने पर हमें अड़तालीस सौ छाछठ रुपये मिलेंगे।
वहीं Groww में हमें एक सौ तिरसठ रुपये का चार्ज लगेगा, चालीस रुपये यहाँ पर ब्रोकरेज चार्ज लगेंगे और एक सौ तेईस रुपये बाकी के चार्ज यहाँ पर लगेंगे। पचास हज़ार रुपये लगाकर पाँच हज़ार रुपये की प्रॉफिट करने पर हमें टोटल अड़तालीस सौ छत्तीस रुपये मिलेंगे। यहाँ पर देखिए Angel One में तो हमें ब्रोकरेज चार्ज जीरो लगेगा, लेकिन बाकी के चार्ज कैलकुलेट करें तो हमें एक सौ चालीस रुपये के चार्ज लगेंगे। मतलब कि पचास हज़ार रुपये लगाकर पाँच हज़ार रुपये के प्रॉफिट करने पर हमें अड़तालीस सौ उनसठ रुपये का प्रॉफिट होगा। वहीं हमें Upstox में ऑलमोस्ट दो सौ रुपये तक का चार्जेस लगते हैं, जिसमें कि चालीस रुपये ब्रोकरेज चार्ज होता है और बाकी चार्जेस होते हैं। आप जितना भी इन्वेस्ट करने वाले हैं सिंपली आप इनके ऑफिशियल कैलकुलेटर से अपने चार्ज को कैलकुलेट कर सकते हैं और देख सकते हैं कि किस एप्लीकेशन में आपको कितने रुपए का चार्ज लग रहा है। देखिए यहाँ पर सबसे कम चार्ज Zerodha और Angel One में कटे हैं। अब थोड़ा सा इनके एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में भी जान लेते हैं। देखिए Zerodha की सबसे अच्छी बात जो है वह है यहाँ पर चार्ज बहुत कम लगते हैं और इनकी टेक्नोलॉजी भी बहुत एडवांस है, जिससे कि इनकी एप्लीकेशन लेग नहीं करती। लेकिन यहाँ पर इनकी यूआई यूजर इंटरफेस थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, जो एक बिगिनर को समझने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। वहीं Groww की बात करें, Groww की UI user interface easy to use है, जिससे कि एक नया बंदा भी हर एक चीज़ को अच्छे से और आसानी से समझ सकता है। लेकिन यहाँ पर चार्जेस थोड़ा ज़्यादा लगते हैं। देखिए अगर Angel One की बात करें तो Angel One एक फुल सर्विस Broker है जो आपको अलग-अलग टाइप के एडवाइस भी देता है, जिससे कि आपको इन्वेस्टिंग करने में थोड़ी बहुत हेल्प मिलती है और इनकी टेक्नोलॉजी भी थोड़ी सी एडवांस है। देखिए टेक्नोलॉजी की कीमत तब पता चलती है जब हम इंट्राडे में ट्रेड करते हैं और हम स्क्वायर अप करना चाहें और वहाँ पर हमारा ट्रेड फंस जाए, तब हमें टेक्नोलॉजी की कीमत पता चलती है। इसमें Zerodha के मुकाबले थोड़े से ज़्यादा चार्जेस लगते हैं। देखिए Upstox की टेक्नोलॉजी तो एडवांस है, लेकिन आपको यहाँ पर चार्जेस बहुत ज़्यादा पे करने पड़ते हैं। देखिए अब फाइनल बात आती है, हम Long Term Investment करने के लिए कौन से एप्लीकेशन में अपना Demat Account ओपन करें। देखिए अगर आप एक बिगिनर हैं, आपको शेयर मार्केट के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है और आप ज़्यादा पैसे को इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, आप थोड़े बहुत पैसे को इन्वेस्ट करके शेयर मार्केट को सीखना चाहते हैं, तो आपको सिंपली फ्री Demat Account को ओपन करना चाहिए और उस एप्लीकेशन में अपना Demat Account ओपन करना चाहिए जिसका इंटरफेस इजी टू यूज हो, जिसे आप आसानी से समझ सकें। इसके लिए आप यहाँ पर Groww एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पर बड़े कैपिटल को इन्वेस्ट नहीं कर सकते, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप यहाँ पर बड़े कैपिटल को भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप बिगिनर हैं तो आपका इसका इंटरफेस आसानी से समझ में आ जाएगा और आप हर चीज़ को आसानी से सीख सकेंगे। आप थोड़ा सा ज़्यादा कैपिटल इन्वेस्ट करना चाहते हैं और थोड़ी बहुत एडवाइस भी लेना चाहते हैं तो आप यहाँ Angel One में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और अगर आप मार्केट के खिलाड़ी हैं, आपको शेयर मार्केट के बारे में थोड़ा सा ज़्यादा नॉलेज है, तो आप यहाँ पर सिंपली Zerodha में अपना Demat Account ओपन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमने मार्केट के टॉप फोर एप्लीकेशनों को कंपेयर किया। आपको जिसमें अपना Demat Account ओपन करना है आप उसमें अपना Demat Account ओपन कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से चुन सकते हैं कि आप किस लेवल पे हैं और आपको किस Demat Account को ओपन करना चाहिए।
लेकिन किसी महापुरुष ने कहा है किसी भी फील्ड के टॉप में काम करना चाहिए। अगर हम यहाँ पर टॉप के कंपनियों में इन्वेस्ट करते हैं तो यह कंपनी टूटेंगी तो नीचे वाली कंपनी तो डेफिनेटली टूट जाएंगी। देखिए अभी इस फील्ड में Groww और Zerodha टॉप पे हैं। अगर आप इनमें अपने पैसे को इन्वेस्ट करते हैं तो ज़्यादा चांस होते हैं कि आपके पैसे नहीं डूबेंगे, क्योंकि अगर इनमें कुछ दिक्कत आती है तो नीचे वाली कंपनियां तो वैसे गायब हो जाएंगी। बस आज की इस वीडियो में इतना ही। हमने इस वीडियो में इन्वेस्टिंग के लिए Best Demat Acount ढूंढने की कोशिश की। मुझे उम्मीद है आपको मिल गया होगा कि इन्वेस्टिंग करने के लिए कौन सा Demat Account open करना सही रहेगा। आपको जो एप्लीकेशन आसान लगता है, जिस एप्लीकेशन को आप अच्छे से चला लेते हैं, आप उसी में अपना Demat Account open करें और उसी में अपनी इन्वेस्टिंग स्टार्ट करें। अगर किसी भी एप्लीकेशन के थ्रू पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको उस कंपनी के बारे में जानते रहना होगा, उसके न्यूज़ को देखते रहना होगा, उस कंपनी में क्या चीज़ें हो रही हैं इसके बारे में जानते रहना होगा, क्योंकि आए दिन कोई ना कोई Broker फेल होता है और उसकी कंपनी डूबते रहती है। बस आज की इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला तो आप हमें कमेंट करके बताइए, और वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए।